अस्सालाम आले कुम एवरीवन यह है अलसीफ अलसीफ दुबई संटा क्लॉक ट्री यह बनाओ यह देखेंगे आप संटा क्लॉक ट्री बनाओऊ है अलसीफ एरिया में बड़ दुबई यह डिफ्रेंस किसम केस में बलून से लगे हैं लाइटिंग से लगे हैं और रंग बरंगी यह इसका समा है यह देखें आप और मल्टा ही इसकी लाइटिंग से यह चेंज होती है और यह 40 मीटर्स लंबा बनावा है अलसीव के एरिये में और यह सामने संटा क्लक्स ब्रादर बेठे में उपर और नीचे संटा क्लक्स ब्रादर खड़े में और यह क्रेस्मस का 25 डिसंबर सेलिबिरेशन डे का इस पर यहां पर यह एम्यूजमेंट ट्री एरियाज है माशालला से देखें कितने दबर्दस किसम से यह दर्ख को सजाया हुआ है इसी तर आएके और भी डिफरेंट किसम के दर्ख ते स्कूल लाइटिंग से सजाया हुआ है यह आप देखें और यहां पर पूरा एक शॉपिंग फेस्टिवल का एट्मोस्फियर है चोटे-चोटे स्टॉल्स भी लगे हुए यह फेस्टॉल्स की फर्चेजिंग भी हो रही है यह देखें और यह चारों दर्ख से एक ही इसका आप्शन आ रहा है एक ही एट्मोस्फियर है चारों दर्ख से यह गिफ्टिंग ट्रीट्स सारी निदर आ रही है आपको पूरा ये सीफ का एरिया है और सामने अबरा है और ये देखें कि इधर आरे जारे हैं सामने अबरे से शीफ दाती है वह सामने बल्दिया मुंसी पंडी का ओफीज है सामने रोलेक्स टावर है सामने अलमुश्रब बैंक ये सामने अमिरेट सेंड मीडी दुबाई एकनॉमिक और ये शिप एरिया है इदर पूरा समंदर का एरिया भी है अबरा से दूसरी साइड आते हैं सीफ साइड है ये पूरा और इदर ये म्यूजियम्स भी है ये डिफरन खिसम के दर म्यूजियम है उसमें शाप्स है छोटे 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 ये खरीदारी की दुकान्स भी हैं यहां पे ये पूरा एरिया है म्यूजियम का ये सामने जाके मीजियम रेस्टराइंट शुरू हो जाता है यहाँ पर यह सामने वाला एरिया मीजियम का है यह देखें यह मीजियम है और यह उपर बैठे में संटक लग स्टेचू लगावा यह उपर यहाँ पर स्पेशली अलग यह बैठे में और यह स्काइट्री सामने क्रेस्मिस स्काइट्री का यह टावर है यह पूरा मीजियम का एरिया है सारे यह मीजियम बने वे और यह किस्में ट्री फोग वाग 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 यह देखें फिर में लेंगे नई वीडियो के साथ